Hello, welcome back my dear students, आप सभी को फिर से अपना यूट्यूब चैनल मां आशा ई एस प्वाइंट में बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास में मैं आपको 12th Hindi के सबसे अंतिम chapter 13वां chapter शिक्षा, जिसको जे श्री कृष्ण मूर्ति जी ने लिखे हैं, और ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके objective question answer कराने वाले हैं। आप इसको ध्यान से देखेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप लोग अपने कॉपी में भी नोट करेंगे और अपने खुद से बनाएंगे कि आपका कितना सही हो रहा है, आप हमें कमेंट में बताएंगे। तो क्या होगा, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है? तो जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या होगा, जल्दी बताएं। जद कृष्णमूर्ति नहीं होगा, Jiddu Krishnamurti, बीस का आंसर होगा। जहां भय है वहां मेघा नहीं हो सकती, किस पठित पाठ की उक्ति है? जहां भय है वहां मेघा नहीं हो सकती है, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो क्या होगा इसका? अर्धनारीश्वर नहीं होगा, वो सदानीरा भी नहीं होगा, सिपाही की माँ भी नहीं होगा, शिक्षा में होगा। शिक्षा अगर चैप्टर पढ़ेंगे उसमें ये लिखा हुआ है, को ध्यान में रखना पड़ेगा। लीडबेटर की नज़र में जे श्री कृष्णमूर्ति क्या थे? लीडबेटर की नज़र में जे श्री कृष्णमूर्ति क्या थे? तो क्या होगा? राज शिक्षक नहीं थे, ये देश शिक्षक भी नहीं होगा, विश्व शिक्षक थे। सी इसका आंसर होगा। जे कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी कृति है, मतलब क्या लिखे हैं जे श्री कृष्णमूर्ति? तो क्या होगा? डी शिक्षा होगा इसका आंसर। जे कृष्णमूर्ति का जन्म कहाँ हुआ था? जे कृष्णमूर्ति का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में नहीं, आंध्र प्रदेश में, हाँ आंध्र बी में, बी इसका आंसर होगा, आंध्र प्रदेश में हुआ था। माँ की मृत्यु के समय जे कृष्णमूर्ति कितने वर्ष के थे? माँ की मृत्यु के समय जे श्री कृष्णमूर्ति मात्र 10 वर्ष के थे, ये इसका आंसर होगा। अब आगे है, जे कृष्णमूर्ति की शिक्षा कृति क्या है? जे श्री कृष्णमूर्ति की शिक्षा कृति क्या है? ये क्या है? संभाषण है। क्या है? संभाषण है। मेघा कहाँ नहीं हो सकती? मेघा कहाँ नहीं हो सकती? क्या होगा इसका आंसर? जहाँ स्वतंत्र हो नहीं, जहाँ भय हो, हाँ यहाँ जहाँ भय हो वहाँ पे मेघा नहीं हो सकती, बी इसका आंसर होगा। अब आगे है, लेखक के अनुसार कुछ परीक्षाएं उत्तीर्ण कर लेने से कहीं ज़्यादा कठिन क्या है? कहीं ज़्यादा कठिन क्या है? जीवन में उन्नति करना नहीं, जीवन सुखी पूर्वक व्यतीत करना नहीं, जीवन को समझना, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, सी।
अब आगे है, लेखक के अनुसार सच्ची शिक्षा हमें क्या देती है? लेखक के अनुसार सच्ची शिक्षा हमें क्या देती है? रोजगार नहीं, प्रसिद्धि नहीं, व्यापकता देती है। सी इसका आंसर होगा। अब आगे है, बचपन में किस वातावरण में रहना आवश्यक है? बचपन में किस वातावरण में रहना आवश्यक है? तो क्या होगा? स्वतंत्र वातावरण में रहना आवश्यक है, ना कि अनुशासित, दायित्वपूर्ण और इनमें से कोई नहीं। ए, ए इसका आंसर होगा। जिंदगी का अर्थ क्या है? जिंदगी का अर्थ क्या है? धन कमाना नहीं, प्रसिद्धि प्राप्त करना नहीं, सत्य की खोज करना। सी इसका आंसर होगा। जे कृष्णमूर्ति के अनुसार मानव के विचारों को उसके संबंधों तथा उसके प्रेम को कौन नष्ट कर देती है? उसके प्रेम को कौन नष्ट कर देती है? उत्साह नहीं, नाराजगी भी नहीं, खुशी नहीं, भय। भय क्या करती है? नष्ट कर देती है। क्या? मानव के विचारों और उसके संबंधों को क्या करती है? नष्ट कर देती है। कौन? भय। डी इसका आंसर होगा। जे कृष्णमूर्ति के अनुसार संपूर्ण विश्व किस ओर अग्रसर है? तो जे श्री कृष्णमूर्ति के अनुसार संपूर्ण विश्व विकास की ओर नहीं, नाश की ओर अग्रसित है। बी इसका आंसर होगा। अब आगे है, the first and last freedom किसकी कृति है? vvi objective question है ये आपके लिए। तो क्या होगा ये? इसका आंसर क्या? मलिया जी ने लिखे हैं? नहीं। मोहन राकेश भी नहीं लिखे हैं, जे कृष्णमूर्ति जी ने लिखे हैं। सी इसका आंसर होगा। साम्यवाद, साम्यवाद किससे लड़ रहा है? तो साम्यवाद किससे लड़ रहा है? समाजवादी से नहीं, या पूंजीवादी से? तो हाँ, पूंजीवादी से लड़ रहा है। कौन? साम्यवाद। अब आगे है, जे कृष्णमूर्ति का जन्म कब हुआ था? VVI objective. जे श्री कृष्णमूर्ति का जन्म 12 मई 1895 में ही हुआ था। ये इसका आंसर होगा। जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम था क्या था? जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या था? जयंत कृष्णमूर्ति, ये भी नहीं होगा, Jiddu Krishnamurti. रिपीट हो गया है क्वेश्चन, कोई बात नहीं। The first and last freedom किसकी कृति है? ये भी अभी बताए हैं। जे कृष्णमूर्ति के संबंध में कौन सा तत्व सही है? तो कौन सा तत्व सही है? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर क्या है? वे प्रायः लिखते थे, ये नहीं होगा। वे उपन्यासकार थे, नहीं। वे प्रसिद्ध नाटककार थे, नहीं। वे प्रायः बोलते थे, संभाषण करते थे, हाँ, डी इसका आंसर होगा।
शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? तो शिक्षा पाठ के रचयिता महात्मा गांधी नहीं होगा, विनोबा भावे भी नहीं होगा, जगदीश चंद्र माथुर भी नहीं होगा, ये जे श्री कृष्णमूर्ति होगा। डी इसका आंसर होगा। जे कृष्णमूर्ति का जन्म किस राज्य में हुआ था? जे कृष्णमूर्ति का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो आंध्र प्रदेश में ही हुआ था, ये इसका आंसर होगा। लॉर्ड बेटर किनमें विश्व शिक्षक के रूप देखते थे? किनमें? राधाकृष्णन में। क्या होगा इसका आंसर? ये भी नहीं होगा, राजे राजेंद्र प्रसाद इसमें भी नहीं होगा, गांधी जी में भी नहीं, जे श्री कृष्णमूर्ति में कौन विश्व शिक्षक के रूप में कौन देखते थे? तो लॉर्ड बेटर, इसका आंसर डी होगा। अब आगे है जे श्री कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? देखिए 2018 में पूछा गया है, तो क्या होगा इनमें से? क्या संपूर्ण क्रांति लिखे हैं? नहीं। रोज रोज भी लिखे हैं? नहीं। बातचीत लिखे हैं? नहीं। तो क्या लिखे हैं? शिक्षा लिखे हैं ना। तो दोस्तों इस चैप्टर का भी हमने ऑब्जेक्टिव करा दिए। अब बचा लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चंस। अगर आप हमें कमेंट करेंगे तो हम वो भी बनाएंगे। बाकी फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी बताइएगा और उसे भी शेयर कीजिएगा। बाकी so thanks very much, all the best, जय हिंद।